कभी कोई आपसे पूछे कि भारत द्वारा विश्व को दिया गया दस सबसे कीमती चीज़ें गिफ्ट क्या है, जो भारत की हैं और भारत ने विश्व को दिया। दस बातें सोचेंगे तो बहुत सी बातें मन में आएँगी, लेकिन वीडियो में बता रहा हूँ कि वो दस बातें कौन सी हो सकती है, ध्यान से देखिएगा। पहली बात है योगा। योगा भारत की देन है और अब तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून 2015 से हर वर्ष मनाया जाने लगा है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव 2014 में पास किया था और 21 जून को प्रतिवर्ष यह मनाया जाता है। दूसरी अगर बात करें तो आयुर्वेद, और आयुर्वेद भारत की देन है। प्राचीनतम चिकित्सा प्रणाली है और यह वात, कफ और पित्त के असंतुलन को बीमारी का कारण मानता है। वात, कफ और पित्त। और आयुर्वेद तो एक वेद भी है, जैसे ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, आयुर्वेद। और धन्वंतरी को आयुर्वेद का पिता माना जाता है, भारत की देन है। विश्व का प्रथम जो यूनिवर्सिटी तक्षशिला, ये भारत की देन है, वर्ल्ड का फर्स्ट यूनिवर्सिटी। और मैं बता दूं, इस यूनिवर्सिटी का जो टाइमिंग है वो पाँच बीसी से पाँच एडी तक, यानी ईसा से पाँच साल पहले और ईसा के पाँच साल बाद, यानी कुल दस साल का इसका समय है। गांधार पाकिस्तान में इसके अवशेष हैं और ये भारत था उस समय संयुक्त रूप से। और 800 बीसी में भरत इसके संस्थापक माने जाते हैं। हूनों द्वारा 600 एडी में इसको नष्ट कर दिया गया। तो ये इंपॉर्टेंट बात है फर्स्ट यूनिवर्सिटी का। सर्जरी के बारे में बात करें तो वर्ल्ड का प्रथम सर्जन माना जाता है महर्षि सुश्रुत को, विश्व का पहला सर्जन, और इनको सर्जरी का फादर भी माना जाता है। 800 बीसी वाराणसी में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने सुश्रुत संहिता लिखी थी, तो ये भी भारत की देन है सर्जरी। मेडिटेशन की बात करें, ध्यान की बात करें तो ये भारत की देन है। और ध्यान कई तरह का होता है, यह भी योग से जुड़ता है, अष्टांग योग। और ध्यान क्या है कि अल्टीमेटली जो ध्यान है, चेतन आत्मा का चेतन परमात्मा से जोड़ने का ध्यान है, अध्यात्म की पराकाष्ठा है। अष्टांग योग भी है, सहज योग है, ये भी भारत की देन है। बात करें चेस शतरंज की तो एक बौद्धिक एवं मनोरंजक खेल भारत की देन है। चतुरंग कहा गया इसको, यानी जो चतुर आदमी है वही खेलता है। पांचवी छठी सदी में इसकी शुरुआत भारत में हो रही है।
बात करें तो जीरो की खोज करने वाले आर्यभट्ट, ये भारत का बात है। 476 से 550 एडी के दौरान आर्यभट्ट हैं भारत में। 476 एडी से 550 एडी यानी ईसा के बाद। और भारत के महान गणितज्ञ, ये गुप्त काल का समय है और ये इन्होंने गुप्त काल दो के दौरान अन्वेषण किया जीरो का, सूर्य और चंद्र ग्रहण पर भी इन्होंने रिसर्च किया, आर्यभट्ट सिद्धांत इन्होंने लिखा। कॉन्सेप्ट ऑफ सोलर सिस्टम यानी सौरमंडल की जो संकल्पना है वह भी देन है भारत की। 505 एडी में सूर्य सिद्धांत लता देव के द्वारा, ये आर्यभट्ट के शिष्यों में थे, ब्रह्मगुप्त भी, तो ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि सोलर सिस्टम भारत की देन है। स्पिरिचुअलिटी यानी जो धार्मिक चीजें हैं, धार्मिकता जो है ये भारत की देन है, या आध्यात्मिकता बोलेंगे भारत की देन है। मंदिरों का शहर, तमाम धर्म और लोग हमेशा कोई ना कोई त्यौहार और उत्सव में धर्मी आते हैं। इतना धर्म विश्व में कहीं नहीं होगा जितना भारत में है और लोग सालों भर इन धार्मिक क्रियाकलापों में रमे रहते हैं। स्पिरिचुअलिटी भारत के अंग अंग में बसता है। और अगर वेजिटेरियन की बात करें, शाकाहारी, तो यह भी भारत की देन है। आज विश्व भी शाकाहारी को मान्यता दे रहा है। दूध, फल, सब्जी, ये शाकाहार के प्रमुख अवयव हैं और वैरायटी ऑफ आइटम्स मिलेगा। अब तो विश्व कहता है कि अगर बढ़िया आपको स्वस्थ जीवन शैली अपनाना है, निरोग रहना है तो शाकाहार बनो। शाकाहार प्राचीन काल से ही शाकाहार की बात थी। तो कुल मिलाकर ये दस बातें हैं जो भारत की देन आप कह सकते हैं, शाकाहारी, स्पिरिचुअलिटी, इसके बाद आपका सौरमंडल का जो कॉन्सेप्ट है भारत की देन है। जीरो की खोज करने वाले आर्यभट्ट हुए, चाहे वह चेस हुआ, चाहे वो ध्यान मेडिटेशन हुआ, सुश्रुत जैसे ऋषि जिन्होंने को प्रथम सर्जरी सर्जन माना जाता है, तक्षशिला यूनिवर्सिटी संयुक्त भारत में आयुर्वेद की भी बात है, योगा की बात है। तो इस प्रकार भारत द्वारा विश्व को दिया गया दस सबसे इंटरेस्टिंग और कीमती चीज़ें ये है। तो कैसा लगा वीडियो, अपने विचार ज़रूर व्यक्त कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.